Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे anda curry. तो फ्रेंड देखिए, मैंने अंडे को बॉईल करके अंडे को छील लिया है और उसके साथ मैंने आलू को भी बॉईल कर लिया है। तो चलिए तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड देखिए, आलू को मैंने पहले ही छील के बॉईल किया है और अंडे को भी छील लिया है। तो अभी हम मसाला तैयार करेंगे। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे जीरा, धनिया और काली मिर्च का पेस्ट बना लिया है सिलबट्टे में। तो उसमें हम एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे और फिर थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड देखिए, पानी को मैंने डाल दिया है और चलिए तो फिर कढ़ाई को बिठाते हैं गैस पे। तो फ्रेंड देखिए, कढ़ाई बिठा दिया है और कढ़ाई गर्म हो गया है। तो अभी हम उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे अंडे को फ्राई करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड, अंडे में मैंने हल्दी लगा लिया है और तेल को भी लगा लेंगे कढ़ाई के चारों तरफ, ताकि तेल अच्छे से लग जाए कढ़ाई में और अंडा नीचे से चिपके ना। तो फ्रेंड देखिए, तेल गरम हो गया था और एक एक करके मैंने अंडा भी डाल दिया है। तो ऐसे ही अंडे को डाल के फिर हम अच्छी तरह थोड़ी देर इसको फ्राई करेंगे ताकि अंडे में अच्छे से कलर आ जाए और बढ़िया से अंडा फ्राई हो जाए। तो फ्रेंड देख सकते हो, अंडे में कलर आ गया है। तो कुछ देर और फ्राई करने के बाद मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में। और फ्रेंड, कढ़ाई में थोड़ा सा तेल था तो उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल और डाल दिया है। और तेल गर्म होने के बाद मैंने जीरा डाल दिया था, जीरा भी चटक गया है। और यहाँ देखिए, मैंने अदरक का पेस्ट बना लिया था तो उसको डाल दिया है। और जो मसाले का घोल तैयार किया था उस मसाले को भी डाल दिया है थोड़ा सा अदरक को फ्राई करने के बाद। तो फ्रेंड देख सकते हो, मसाला अच्छे से फ्राई हो रहा है। तो अभी हम इसमें नमक भी डाल देंगे स्वाद अनुसार। और फिर कुछ देर फ्राई करने के बाद हम जो आलू को बॉईल करके रखा था वही आलू को डाल देंगे। और फिर आलू को भी कुछ देर फ्राई करेंगे ताकि आलू में नमक, हल्दी और मिर्च अच्छे से लग जाए। और यहाँ देखिए फ्रेंड, मैंने अंडे को भी डाल दिया है। अंडे को भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि अंडे में भी मसाला लग जाए। और फिर हम पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए। तो फ्रेंड, आप ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा रखना चाहो तो पानी उस हिसाब से डाल देना। तो फ्रेंड देखिए, मैंने पानी डाल दिया है। तो अभी हम थोड़ी देर पकाएंगे, कम से कम दस मिनट तक पकाएंगे ताकि ग्रेवी गाढ़ी हो जाए और आलू अच्छे से गल जाए। तो फ्रेंड देखिए, आज जो मैंने anda curry बनाया है तो इसमें मैंने प्याज और लहसुन नहीं डाला है। आज मैं थोड़ा अलग तरीके से बनाऊंगी anda curry. तो फ्रेंड देख सकते हो, यहाँ पे ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। अभी हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल के फिर गैस को ऑफ कर देंगे। तो फ्रेंड देखिए, गरम मसाला डाल दिया है और लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के गैस को ऑफ कर देंगे। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और चैनल पर नए आए तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद।
तो फ्रेंड नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन करना ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप तुरंत वीडियो को देख सको। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हो यहाँ पे मेरी anda curry बिल्कुल रेडी है। तो इसमें मैंने प्याज लहसुन नहीं डाला है, बस सिंपल थोड़ा बहुत मसाला डाल के anda curry बनाया है। तो आप देख सकते हो anda curry बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। तो इस तरीके से आप एक बार anda curry बना के देखना और घर में सबको खिलाना, खुद खाना देखना, आपको भी अच्छा लगेगा और इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट आएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।